अमजद खान फिल्म इंडिस्ट्री के सबसे खतरनाक विलन के रूप में जाने जाते हैं उन्होंने कई सारे फिल्मों में विलन के किरदार प्ले किये मगर जिस रोल के लिए वो ताउम्र जाने गए वो था शोले में गबर का किरदार अपनी पहली ही फिल्म में उन्होंने शानदार रोल प्ले किया था मगर अमजद खान ताउम्र अपने उस किरदार की छतरचाया में रहे नी संदे उन्होंने एक से बढ़कर एक कई फिल्में की मगर शोले में गबर की रोल में उनका असर जितना प्रभावशाली था उतना किसी और किरदार में नहीं दिखा अमजद खान की पुन्यतिति पर बता रहे हैं उनके जीवन से जुड़े कुछ किस से अमजद खान जस फिल्म से जबसे ज़्यादा पॉप्लर हुए वो थी शोले शोले में गबर की किरदार ने उन्हें सारी दुनिया में पहचान दिलाई मगर बहुती कम लोगों को ये पता होगा कि अमजद से पहले ये रोल डैनी को मिला था मगर बात नव बन पाने के बाद इसमें अमजद खान को कास्ट किया गया बता दे कि अमजद खान की फैमिली का फिल्मों से पुराना नाता है कम ही लोग जानते होंगे कि अमजद कान के पिता जैन्त खान भी फिल्मों में विलन का रोल प्ले कर चुके है हाला कि अमजद खान के बड़े बेटे शादाप खान अपने पिता जैसा करिश्मा नहीं कर पाए और उनकी ज्यादा तर फिल्में फ्लॉप रही शादाप खान ने फिल्म राजा की आएगी बारत से बॉलिवुड में डेब्यू किया था वहीं अमजद खान के दूसरे बेटे सिमाप खान को भी अक्टिंग विरासत में मिली थी आमजद खान का जन्मर 12 नवेंबर 1940 को पेशावर में हुआ था और 27 जिलाई 1992 को हार्ट अटेक की वज़े से उनका निदन हो गया